क्या होता है एनसीसी का Youth Exchange Programme यानी YEP? Youth Exchange Programme के अंतर्गत हर साल सिलेक्टेड NCC Cadets इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं 11 डिफरेंट कंट्रीज़ में। इन कंट्रीज़ के नाम हैं Singapore, Vietnam, Russia, Sri Lanka, Bhutan, Kazakhstan, Turkmenistan, Nepal, Maldives, Bangladesh और नेवल क्रूज। इंडिया के हर स्टेट से एक एसडी और एक एसडब्ल्यू कैडेट को मौका मिलता है इंडिया को रिप्रेजेंट करने का इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में। YEP की final selection Republic Day camp यानी आरडीसी के दौरान होती है। बेसिक सिलेक्शन सबसे पहले यूनिट लेवल पर अगस्त के महीने में होती है। फिर सिलेक्टेड बच्चे ग्रुप लेवल पर जाते हैं और वहाँ से जो बच्चे छंटते हैं वो फिर डायरेक्टरेट लेवल पर जाते हैं। डायरेक्टरेट लेवल पर सिलेक्शन होने पर सभी डायरेक्टरेट से बच्चे रिपब्लिक डे कैंप में आते हैं और वहाँ पर फिर फाइनल सिलेक्शन होती है YEP के कैडेट्स की। जो कैडेट्स फाइनली इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए सेलेक्ट होते हैं उनके लिए स्पेशल ड्रेसेस सिलवाई जाती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉम्बैट ड्रेस बच्चों ने पहनी हुई है। इसके अलावा उन्हें मुफ्ती ड्रेस भी दी जाती है। आप देख सकते हैं गर्ल्स ने साड़ी पहनी है और बॉयज़ ने मुफ्ती ड्रेस पहनी है। इसके अलावा सभी कैडेट्स के लिए ब्रांड न्यू खाकी ड्रेस सिलाई जाती है और सभी को गोल्डन रैंक्स पहनने को मिलते हैं। साथ में every cadet gets an India jersey. आप देख सकते हैं वाइट इंडिया जर्सी है और इंडिया का फ्लैग शोल्डर में बना हुआ है। बहुत ही गौरव की बात होती है इंडिया जर्सी पहनना और Foreign कंट्री में अपने इंडिया को रिप्रेजेंट करना। Foreign कंट्री विजिट करने से पहले पूरा डेलीगेट प्रधानमंत्री से जाकर मिलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंगापुर जाने वाला डेलीगेट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात कर रहा है। आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में हमारे इंडिया के NCC कैडेट विदेशों के NCC Cadets के साथ Youth Exchange Programme के अंतर्गत इंटरैक्शन कर रहे हैं। यहाँ इस फोटो में हमारी इंडिया की गर्ल कैडेट को अवार्ड दिया जा रहा है श्रीलंका के ऑफिसर द्वारा। YEP में सिलेक्शन के लिए basic requirement: smart turnout, excellent communication skills and good general knowledge about India's neighbouring countries.